हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। झारखंड में पच्चीस हज़ार, छब्बीस हज़ार जो भी कंसीडर कर लो आप नंबर, उसकी शिक्षकों के रिक्रूटमेंट होने वाली है। तो ऐसे में राज्य के जो मुखिया हैं श्री श्री हेमंत सोरेन, जिन्होंने क्या कहा था, जिन्होंने कहा था कि मई महीने में शिक्षक भर्ती प्रक्रिया को शुरू कर दिया जाएगा। और जब ये वीडियो रिकॉर्ड की जा रही है 22 मई के सुबह के 9 बज चुके हैं। तो ऐसे में हेमंत सोरेन के किस बात पे लोग भरोसा करेंगे? आप बोलते हो कि मैं मई महीने में शिक्षकों की रिक्रूटमेंट जो है पूरी कर लूँगा और अभी तक कुछ कर नहीं पा रहे हो। तो ऐसे में एक और अपडेट आई है, सोचा मैं आप लोगों के सामने सही बातें लेकर रख दूं। सबसे पहला सवाल ये होगा आपके मन में कि जेटेट परीक्षा होगी अथवा नहीं होगी। तो सरकार के रवैये को देखते हुए इतना तो कहा ही जा सकता है कि सरकार ने जेटेट को फ़िलहाल जो है कंसीडर नहीं किया कि जेटेट नाम का कोई जानवर भी धरती पर एग्जिस्ट करता है और इनके खाने पीने की व्यवस्था भी हमें ही देखनी होगी। इन्होंने जो है अनाथ छोड़ दिया है जेटेट वाले को कि जेटेट फिर से परीक्षा ली जाए। इतना तो आपको कंसीडर कर ही लेना। और वैसे भी एक बहुत ही फेमस लाइन है, हक जो है ना मांगा नहीं जाता, उसे छीना जाता है। आप अगर चाहते हो कि सरकार आपके हक को अदा करे तो आप याद रखिए आपके हक को अदा नहीं किया जाएगा, आपके हक को आप ही के द्वारा छीना जाएगा सरकार से, अगर आप अपनी आवाज़ को बुलंद नहीं करते हो तो, तो ऐसे में जेटेट होने से रहा और आप घर बैठे शिक्षक बनने की ख्वाब को जो है पूरी तरह से त्याग दें, आराम से चिल करें, घूमें फिरें, खाएं, लेकिन शिक्षक भर्ती में आप तो शामिल नहीं हो पाओगे, इसकी मैं पूरी गारंटी देता हूं, क्योंकि जिस तरह से लग रहा है चीज़ें बहुत ही बेकार हो रही है। फिलहाल मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट यहाँ से दिए देता हूँ। पचास हज़ार सहायक शिक्षकों की नियुक्ति होने वाली है झारखंड में। दो अलग-अलग चरण में जो है शिक्षकों की बहाली की जाएगी। पहले छब्बीस हज़ार की बहाली की जाएगी, उसके बाद जो है चौबीस हज़ार शिक्षकों की बहाली की जाएगी। ऐसा सरकार का मानना है और ऐसा सरकार ने कहा भी है कि हम दो चरणों में जो है बहाली को कंसीडर करेंगे, ऐसा सरकार का कहना था। फिलहाल आगे देख लेते हैं क्या और चीज़ें लिखी गई है। देखिए, पहले जहाँ पे बयालीस सौ ग्रेड पे पे जो है भुगतान किया जाता था, अब जो है पहले पैंतीस हज़ार के आसपास जो है सैलरी आपको मिलती थी, लेकिन अब जो है इसे घटा करके छब्बीस हज़ार ही कर दिया गया है। समझ लेना, इतने कम रुपए में आप कैसे पढ़ा पाओगे। सिख सरकार ने तो एक सबसे पहले आपके पर पहले ही काट दिए हैं, आप शिक्षक बन पाओ या नहीं बन पाओ, जो जेटेट पास भी हैं उनके लिए भी ये बात है कि सरकार मनमाने तरीके से चीज़ें कर रही है। सरकार ने सौ रुपये में फॉर्म तो भरा रही है सरकार, लेकिन नौकरी लेने के बाद हर महीने आपको अगर दस हज़ार के करीब सैलरी कम दी जाए, तो ऐसे में सोचो क्या नुकसान आपका बनने वाला। सरकार कहाँ से पैसे बचा रही है ये सोच के देखो। एक और बात है ना, ठीक है आप पैसे बचाकर राज्य को आगे तरक्की पे ले जाना चाहते हो, लेकिन किस कीमत पर? शिक्षकों को अगर आप पैसे ही नहीं दोगे और क्वालिटी एजुकेशन की बात करोगे, शिक्षकों की सैलरी ही इतनी कम रखोगे, तो शिक्षक अन्य कामों में क्यों नहीं व्यस्त होगा, पढ़ाने पे वो इतना ध्यान क्यों लगाएगा? सैलरी अगर हैंडसम नहीं मिलेगी तो वो काम कैसे करेगा? फिलहाल देखिए यहाँ पे जिस तरह से सरकार का रवैया है, यहाँ से आप देख सकते हो एक लाख शिक्षक इंतजार में है, क्योंकि 2013 में अड़तालीस हज़ार पास हैं, ऐसा सरकार का कहना है, मानना है, और तिरपन हज़ार जो है 2016 में पास हुए हैं। तो कुल मिलाकर यह आंकड़ा अगर सरकार के नज़रिए से देखा जाए तो एक लाख जो है टेट पास हैं झारखंड में। अब आप मुझे ये बताओ कि ये कब की बात कर रही है सरकार, 2013 और 16 की। इसमें सरकार ने ही जो है प्लस टू की भर्ती ली है, हाई स्कूल की भर्ती ली है। तो अगर इनमें से कोई भी शिक्षक क्या हाई स्कूल या फिर पोस्ट प्लस टू वाले में बहाली नहीं ली होगी इन लोगों ने, और भी सीजीएल वगैरह बहुत सारे एग्ज़ाम हुए हैं यहाँ पे, कारा शिक्षक हो, दरोगा के एग्ज़ाम हो, तो क्या बहुत सारे शिक्षक अन्य जगहों पे नहीं गए हैं? अगर मैं केंद्र सरकार की बात करूँ तो केवीएस दो तीन बार हो चुका है एग्ज़ाम, पंद्रह में, सत्रह में, अट्ठारह में, और अभी हाल में रिसेंटली में एग्ज़ाम हुआ, तो क्या उन्होंने शिफ्ट नहीं किया, स्विच नहीं किया है अभी तक? तो ऐसे में बार बार एक लाख की दुहाई देना कितनी अच्छी बात है, आप समझ लेना इन चीज़ों को। फिलहाल सिर्फ और सिर्फ एक ही गोल है आपका होना चाहिए कि जेटेट की परीक्षा हो, उसके बाद ही जो है शिक्षक नियुक्ति होनी चाहिए। हेमंत सोरेन ने जब लोग उनके पास गए कि भैया हमारी भी थोड़ी सी जो है कहानी सुन लो, दुख भरी कहानी, हेमंत सोरेन ने कहा किसी के साथ अन्याय नहीं किया जाएगा, लेकिन जेटेट परीक्षा नहीं ले रहे हो और आप भर्ती शुरू कर रहे हो, ये कौन सा न्याय आप दे रहे हो? सोलह के बाद से जो पाँच लाख स्टूडेंट बेरोज़गार हो जाएंगे, बेकार हो जाएंगे, वो बंदूक नहीं उठाएंगे तो क्या उठाएंगे? आप ही से मैं पूछता हूँ हेमंत सोरेन, ये वीडियो के माध्यम से उन लोगों का क्या होगा जिन्होंने भारी भरकम फी देकर बीएड करा है, बीटीसी करा है, उनका भविष्य कहाँ जाएगा, किस गड्ढे में जाएगा, आप जरा बता दें, प्रकाश डाल दें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों तक इस वीडियो को जरूर शेयर करें, उन तक इस वीडियो को जरूर पहुंचाएं। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.